चीज़ तो आपने पिज़्ज़ा और डोसा के ऊपर बहुत बार खाया होगा, लेकिन क्या आपने चीज़ की सब्ज़ी को खाई है? नहीं खाई है तो ये वीडियो को आप पूरा देखिएगा। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ super tasty delicious creamy texture वाली सूरत की बहुत ही फेमस चीज़ अंगूरी सब्जी की recipe. Hello everyone, welcome to my channel, मैं हूँ निधि। ये चीज़ी फ्लेवर वाली सब्जी टेस्ट में अमेजिंग लगती है, छोटे बच्चे से लेकर बड़े तक सबकी ये फेवरेट बन जाएगी। तो चलो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करें। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से मुझे आपके लिए ढेर सारी नई नई रेसिपी लेके आने के लिए मोटिवेशन मिलता है, तो एक लाइक करना तो बनता ही है। चीज़ अंगूरी सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे अंगूर तैयार करेंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने चीज़ लिया है, दो क्यूब लिया है। इसे हम ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पर आप चीज़ थोड़ा ज़्यादा लेना चाहते हो तो भी ले सकते हो। यहाँ पे दो क्यूब की जगह पे आप तीन का भी यूज़ कर सकते हो। अभी मैंने यहाँ पे हंड्रेड ग्राम्स पनीर को लिया है, तो पनीर को भी हम यहाँ पे ग्रेट करके ही डालेंगे। ये सब्जी को रेस्टोरेंट या शादी पार्टी में बनाते हैं तो इसके अंदर कच्चे केले को बॉईल करके डालते हैं, क्योंकि उनको ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर बनाना रहता है। लेकिन हम इसे घर पे बना रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पे कच्चे केले का यूज़ नहीं करेंगे। अभी हम यहाँ पे हरी मिर्चियों की पेस्ट को डालेंगे। आपको जितना तीखा पसंद हो इसके हिसाब से आप यहाँ पर डाल सकते हो। वन फोर टी एस पी जितना काली मिर्च को डालेंगे, यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर को, और स्वाद के अनुसार नमक को डालेंगे और थोड़े से फ्रेश धनिया पत्ती को डालेंगे। अगर आपको कसूरी मेथी पसंद हो तो आप इसके अंदर वन टेबलस्पून जितनी डाल सकते हो। अभी हम यहाँ पे बाइंडिंग के लिए डालेंगे कॉर्नफ्लोर को। आप यहाँ पे अरारोट भी डाल सकते हो और अगर आप दोनों में से एक भी नहीं डालना चाहते हो तो आप पोहे को भी भिगो के इसके अंदर डाल सकते हो। और इसे हमें यहाँ पे डो जैसा बनाना है। मैंने यहाँ पे थ्री टेबल स्पून जितना अरारोट को डाला है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा बहुत ही अच्छे से एक डो जैसा बनके तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसमें से छोटे-छोटे से अंगूर को तैयार करेंगे। समान साइज़ के यहाँ पे हम अंगूर को तैयार कर लेते हैं। अंगूर को यहाँ पे हम तैयार करते जाएंगे और अरारोट या कॉर्नफ्लोर दोनों में से आप जो भी यूज़ कर रहे हो इसके अंदर आपको यहाँ पे इसे डिप करना है और इसे हमें इससे कोट कर देना है। अगर आप यहाँ पे अरारोट या कॉर्नफ्लोर दोनों में से एक भी यूज़ नहीं कर रहे हो तो आप यहाँ पे मैदा से भी कोट कर सकते हो। और जो एक्स्ट्रा वाला आटा ऊपर रहेगा इसे हमें निकाल देना है। तो इसी तरह से हम सभी अंगूर को बना के तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे सारे अंगूर बनके तैयार हो चुके हैं। तो अभी हम यहाँ पे फ्राई करने के लिए गैस के ऊपर कढ़ाई को रख दिया है और इसके अंदर हम ऑयल को डालेंगे। इसे हम डीप फ्राई करने वाले हैं। तो गैस की फ्लेम को अभी हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे गर्म कर लेते हैं। ऑयल यहाँ पे हमारा मीडियम गर्म हो चुका है। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे ये अंगूर को। यहाँ पे आपको खास ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी स्लो नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पे रखना है और इसे हमें फ्राई करना है। अगर आप यहाँ पे स्लो फ्लेम पे इसे फ्राई करोगे तो इसके अंदर जो चीज़ है वो मेल्ट होने लगेगा। तो आपको यहाँ पे मीडियम ही रखना है गैस की फ्लेम को और इसे फ्राई कर देना है। इसी तरह से मैं सभी अंगूर को दो बैच के अंदर फ्राई करके तैयार कर लेती हूँ। अभी ये अंगूर को फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही झटपट ये फ्राई होके तैयार हो जाते हैं। ये अंगूर को आप टोमेटो केचप या ग्रीन चटनी के साथ सर्व करोगे तो भी टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आप छोटे बच्चों को नाश्ते के अंदर ये बॉल्स को देंगे तो बहुत ही चाव से खाएँगे और आपसे बार बार बनवा के खाएँगे। आप इसे एज अ स्टार्टर भी सर्व कर सकते हो। यहाँ पे हमारा अंगूर का पहला बैच फ्राई होके तैयार हो चुका है तो इसी तरह से हम यहाँ पे दूसरा बैच भी फ्राई करके तैयार कर लेते हैं। अगर आप ये सब्जी को इवनिंग में बना रहे हो तो आप सुबह भी ये अंगूर को फ्राई करके रख सकते हो। यहाँ पे हमारे दोनों बैच फ्राई होके तैयार हो चुके हैं तो अभी यहाँ पे हम तैयारी करेंगे ग्रेवी की। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई के अंदर डालेंगे ऑयल को। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबलस्पून जितना जीरा। और यहाँ पे हमने लिया है एक चक्र फूल, एक तेज़ पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा, तीन लौंग, तीन हरी इलायची, एक काली इलायची और कुछ दाने हमने लिए हैं ब्लैक पेपर के, यानी कि काली मिर्च को। यहाँ पे हम काली इलायची के दाने ही निकाल के इसके अंदर डालेंगे, इसका छिलका हम हटा देंगे। अभी हम इसके अंदर डालेंगे टमाटर को। टमाटर यहाँ पे मैंने छः नंग लिए हैं मीडियम साइज़ वाले, और यहाँ पे हमें एकदम लाल वाले टमाटर का ही यूज़ करना है। तो अभी मैंने यहाँ पे इसे कट करके तैयार किया है, तो इसे मैं अभी डाल देती हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ धनिया पत्ती के डंठल को लिया है, तो उसे भी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। इससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। टू टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम डालेंगे मेलन सीड को और सात से आठ नंग जितने हम डालेंगे काजू को। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे हमें इसे कुक करना है। अभी हम इसके अंदर डाल देते हैं हल्दी पाउडर को। यहाँ पे हमने वन फोर टी जितना हल्दी पाउडर को डाला है। वन फोर टी जितना हम नमक को भी डालेंगे, जिससे टमाटर बहुत ही जल्दी से पक जाएँगे। सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे ढक के कुक करेंगे। जब तक ये टमाटर और मसाले सब अच्छे से कुक ना हो जाए तब तक यहाँ पे हम इसे पका लेते हैं। तीन मिनट हो चुकी है और अभी हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो कि टमाटर यहाँ पे हमारे बहुत ही अच्छे से कुक होके तैयार हो चुके हैं। तो अभी हम गैस ऑफ करेंगे और इसे हम पूरी तरह से ठंडा करेंगे और ठंडा होने के बाद ही हम मिक्सर जार के अंदर इसे क्रश करेंगे। हमने इसके अंदर खड़े मसाले डाले थे, इसमें से सिर्फ तेज पत्ते को हटा देंगे और सभी खड़े मसाले को इसके अंदर ही रहने देंगे। और अभी हम इसे क्रश करके इसकी प्यूरी तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी एकदम स्मूथ क्रीमी वाली प्यूरी बनके तैयार हो चुकी है। अभी हम एक बाउल लेंगे और इसके अंदर हम मसाले को भिगोएँगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने रेड कश्मीरी मिर्च को लिया है टू टेबलस्पून जितना। अगर आप यहाँ पे नॉर्मल मिर्ची ले रहे हो तो आप यहाँ पे वन टेबलस्पून जितना ही लीजिएगा। और अभी हम इसके अंदर डालेंगे धनिया जीरा पाउडर को वन टेबलस्पून जितना और वन फोर टी जितना हम यहाँ पे डालेंगे हल्दी पाउडर को और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम डालेंगे किचन किंग मसाला। अगर आपके पास किचन किंग मसाला नहीं है तो इसकी जगह पे आप डाल सकते हो गरम मसाला। मैंने आपके साथ किचन किंग मसाला की रेसिपी भी शेयर की हुई है, तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अभी हम इसके अंदर पानी डाल के इसकी पेस्ट बनाएंगे।
यहाँ पे हमारी मसालों की पेस्ट बनके तैयार हो चुकी है तो अभी हम एक पैन लेंगे और इसके अंदर डालेंगे थ्री टेबलस्पून जितना ऑयल को और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम डालेंगे घी को। घी की जगह पे आप यहाँ पर बटर का भी यूज़ कर सकते हो। आपको दोनों में से जो पसंद है इसका इस्तेमाल यहाँ पर आप कर सकते हो। घी और यहाँ पे ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे मसालों की पेस्ट को जो हमने अभी तैयार की है। अभी हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबलस्पून जितना ड्राई जिंजर पाउडर को। जैन रेसिपी के अंदर अदरक का यूज़ नहीं किया जाता है, इसीलिए यहाँ पे हमने डाला है ड्राई जिंजर पाउडर को। इस तरह से हम मसालों की पेस्ट बना के ऑयल के अंदर डालेंगे तो मसाले यहाँ पे हमारे बहुत ही अच्छे से कुक हो जाएँगे, जलेंगे भी नहीं और यहाँ पे हमारी ग्रेवी का कलर भी बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इस तरह से हमें यहाँ पे मसालों की पेस्ट बना के ही डालना है। अभी हम इसके अंदर डाल देते हैं टमाटर और काजू की पेस्ट हमने जो बनाई है इसे हम इसके अंदर डाल देते हैं। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा नमक को डालेंगे। पहले भी हमने इसके अंदर नमक को डाला है तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा संभल के डालना है। और यहाँ पे हम वन टेबलस्पून जितनी कसूरी मेथी को इस तरह से हाथों के अंदर रगड़ के डालेंगे और इसे हम ढक के दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। जब तक इसके अंदर क्या ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता है तब तक यहाँ पे हम इसे कुक कर लेते हैं। तीन मिनट हो चुकी है तो अभी हम यहाँ पे ग्रेवी को चेक कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से ऑयल रिलीज़ हो चुका है और यहाँ पे हमारी ग्रेवी पक के तैयार हो चुकी है। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे पानी को। जो मिक्सर जार के अंदर थोड़ी सी ग्रेवी चिपकी हुई है, इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और वो पानी को हम इसके अंदर डाल देते हैं और मिक्स कर लेंगे। अभी भी हमें ग्रेवी थोड़ी ठीक लग रही है तो थोड़ा सा पानी हम इसके अंदर और डालेंगे। इससे पहले हम यहाँ पे टू टेबलस्पून जितनी क्रीम को डाल देते हैं। दूध के ऊपर जो हमारी जम जाती है मलाई, वही मलाई का यहाँ पे हमने इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास अमूल की फ्रेश क्रीम है तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। थोड़ा सा पानी हमने इसके अंदर डाल दिया है क्योंकि ग्रेवी ठीक लग रही है। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हम यहाँ पे चीज़ अंगूरी बना रहे हैं, इसके लिए यहाँ पे इसका मेन इंग्रेडिएंट है चीज़। तो यहाँ पे हम ग्रेवी के अंदर डालेंगे चीज़ को। यहाँ पे मैंने दो चीज़ क्यूब लिया है तो इसे हम ग्रेटर की मदद से ग्रेट करके इसके अंदर डालेंगे। यहाँ पे हम चीज़ अंगूरी बना रहे हैं तो यहाँ पे ग्रेवी के अंदर चीज़ का टेस्ट आना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके अंदर दो से तीन क्यूब जितना आप यहाँ पर चीज़ को डाल सकते हो। अगर आपको ज़्यादा चीज़ पसंद नहीं है तो इसकी क्वांटिटी आप यहाँ पर कम भी कर सकते हो, लेकिन टेस्ट में थोड़ा सा चीज़ी कम लगेगा। अभी हम इसके अंदर डालेंगे फ्रेश फ्रेश धनिया पत्ती को। यहाँ पे हमारी ग्रेवी भी बनके तैयार है और अंगूर भी तैयार है। तो अभी हम इसे सर्विंग प्लेट के अंदर सर्व कर लेते हैं। रेस्टोरेंट और स्ट्रीट पे ये सब्जी जैसे सर्व करते हैं वैसे ही हम यहाँ पे सर्व करेंगे। यहाँ पे हमारी सुपर टेस्टी डिलीशियस चीज़ी अंगूरी सब्जी की रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये सब्जी कैसी बनी।
अभी हम स्ट्रीट पे जैसे मिलता है वैसे ही सेम यहाँ पे हम चीज़ को भी ग्रेट करके डालेंगे और फ्रेश धनिया पत्ती को डालेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है और इसी तरह की नई नई रेसिपी को आप देखना चाहते हो और मेरी चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो मैं निधि आपको फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ।